तो दोस्तों आज का वीडियो है एम्ब्रॉन का एक Power bank के ऊपर, जो कि एक Common Problem है इसमें। इसमें देखिए चार चार आठ बैटरी बैठा हुआ है, कम से कम अठारह सा जो मिली एम्पियर का ऐसा। तो Common Problem दोस्तों ये है, इसका जो Charging Connector तो ये उखड़ गया। तो दोस्तों ऐसा जितना भी कंपनी का बोर्ड रहता है उसका Charging Connector बहुत ही आसानी से खुल जाता है दोस्तों, क्योंकि इसका फॉयल जो है वो बहुत ही पतला और साधारण रहता है दोस्तों। बाकी तो सब बढ़िया है। तो इसमें प्रॉब्लम है ये ऐसा उखड़ गया है, इसमें कोई भी कनेक्टर नहीं बैठेगा। तो मेरा पास जितना भी टाइप का कनेक्टर है मैंने देख लिया है, तो कोई भी कनेक्टर उसमें बैठ नहीं रहा है। और दोस्तों अगर बैठा भी देते हो इसमें कनेक्टर तो टिकेगा भी नहीं दोस्तों, वो भी उखड़ जाएगा, ये भी आ, समझ लो। तो इसका एक सॉल्यूशन हमने निकाला है, जो नया बंदा लोग है काम करता है उसके लिए बहुत ही आसान तरीका है सीखने के लिए। और जिन लोगों को पता है, मुझसे ज़्यादा जानता है, तो उन लोग चाहो तो वीडियो को नहीं भी देख सकते हो, ये जो नया लोग है इसके लिए। तो देखिए ये पे हमने दो जगह जो है हमने ढूंढ के निकाला, जहाँ पे जो आर डी पैंतीस सौ वाला जो कनेक्टर है चार्जिंग, उसको हम बैठा सके। तो बहुत ढूंढने के बाद दोस्तों दो जगह हमको मिला है जहाँ पे सेफली ये बैठ जाएगा और लॉन्ग लास्टिंग होगा, सालों साल चलेगा दोस्तों, ये ख़राब नहीं होगा, उखड़ेगा भी नहीं। तो देखिए मेरा जो है, देखिए ये एक जगह है, यहीं पे हम बैठा सकते और दूसरा जो है इस साइड में भी हम इसको बैठा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए अभी दो जगह मिल गया, ये खुशी की बात है। तो हम पहले सामने वाला को ट्राई करते हैं दोस्तों। तो सामने वाला में मुश्किल क्या है, दोनों तरफ आ, कट बना हुआ है, एक एलईडी का एक यूएसबी सॉकेट का। तो इसीलिए मैंने बोल रहा था कि दो जगह है और सामने में थोड़ा आ, मुश्किल है। लेकिन दोस्तों इसका जो कवर है इतना अच्छा क्वालिटी का, इसका जो कवर है बॉडी का प्लास्टिक का इतना मोटा है, तो हम सामने ही इसको लगाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। तो इसको देखिए कनेक्टर को हम लगाएंगे, इसका इस साइड नेगेटिव इस साइड पॉजिटिव। दोस्तों ये जो है लेफ्ट साइड में पॉजिटिव है और राइट साइड में नेगेटिव है।
तो इसको हम लगाएंगे, हम बता देंगे कौन सा, कौन सा, कौन सा साइड में पॉजिटिव और नेगेटिव का कनेक्शन करना है। तो ये सिंपल सा है दोस्तों, इसको हम आयरन के मदद से थोड़ा सा छेद कर लेंगे पहले। तो देखिए सीधा हमने देख लिया, बोर्ड को लगा के अभी बोर्ड को खोल दिया है दोस्तों। तो अभी हम आहिस्ता आहिस्ता करके आयरन से इसको प्लास्टिक को पिघल के कनेक्टर को पहले थोड़ा सा अंदर डालेंगे। तो दो बार में करेंगे दोस्तों। तो अंदर डालने के बाद जितना भी प्लास्टिक गल गया है वो चारों तरफ फैल जाएगा। तो उसको काट के फिर हम क्या करेंगे, काट के हटा देंगे। तो देखिए ऐसे आपको डालना है। देखिए अभी पूरा अंदर नहीं गया, लेकिन इसका जो प्लास्टिक है जो पिघल गया था वो चारों तरफ फैल गया है। उसको हम प्लास्टिक से काट लेंगे। एक बार में करेंगे तो ऐसे ही से नहीं बैठेगा, उखड़ जाएगा दोस्तों। तो इसका करने का प्रोसेस यही है, दो बार इसको करना है। तो एक बार में देखिए कितना प्लास्टिक था वो हमने सारा निकाल लिया है काट के, जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक। अभी जो थोड़ा प्लास्टिक गलेगा हम इसको एक बार में नहीं दो बार में लगाएंगे। उसके बाद देखना ये पूरा प्लास्टिक जो है कनेक्टर में चिपक जाएगा, अच्छे से बैठ जाएगा, फिर कनेक्टर उखड़ेगा नहीं। और इस साइड में दोस्तों कनेक्टर बैठाना इतना मुश्किल है, इतना मुश्किल है, क्योंकि ये देखिए इसका तो बैटरी ने सारा बॉडी जोड़ के रखा हुआ है। और का और इसका जो बोर्ड है वो बोर्ड के इस साइड में एलईडी है, उस साइड में दोस्तों उस पर यूएसबी सॉकेट है। तो यहीं पे जगह बना के इसको लगाना बहुत ही मुश्किल है। मैंने बहुत मेहनत से इसको हल निकाला दोस्तों, क्योंकि इसको दिखना भी अच्छा चाहिए और काम भी अच्छा करना चाहिए, तो इसीलिए इतना मुश्किल हुआ। क्योंकि मैं दूसरा जगह में कहीं पे फिट कर देता तो ये देखने में उतना अच्छा नहीं लगता और हमको भी अच्छा नहीं लगता दोस्तों। तो अभी देखिए ये जो अच्छे से सेट हो गया, बैठ गया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। देखिए अभी देखने में भी अच्छा लगता है। तो दोस्तों मेरा जो कनेक्टर हो तो बैठ गया है। अभी देखिए <clears throat> अब क्या करेंगे, हम एक वायर ले लेंगे, जंपर वायर। तो दोस्तों ये वायर आप लोगों को कहाँ से मिलेगा, जो ट्रांसफार्मर होता है छोटा वाला, तो उससे आप निकल सकते हो, जो कि 300 मिली एम्पियर का ट्रांसफार्मर रहता है दोस्तों। साढ़े चार जीरो साढ़े चार का जो रहता है, मतलब four point five zero four point five zero जो ट्रांसफार्मर रहता है, उसको खोलने से आपको उसके अंदर वायर मिल जाएगा।
तो दोस्तों मैं ट्रांसफार्मर खोल के ही उससे वायर निकालता हूँ। तो ये वायर इतना अच्छा होता है, कहीं पे भी इसको जंपर कर दो, शॉर्ट सर्किट की कोई भी चांसेस नहीं रहता है दोस्तों। तो देखिए वायर को हमने छोटे से काट लिया है और इसमें पूरा वीडियो हम दिखा रहे हैं, इसीलिए आप लोग ध्यान से देखो और सीखो। इसीलिए हमने ये वीडियो बनाया है। नया जो टेक्नीशियन है उन लोगों के पास अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो वो लोग क्या करेंगे, वो लोग अगर उसके बोर्ड के ऊपर ही कनेक्टर को बैठा देता है तो वो कनेक्टर नहीं रहेगा, एक दो दिन में उखड़ जाएगा दोस्तों। फिर आके बोलेगा क्या रिपेयर कर दिया भाई, हमारा तो दो दिन में ही उखड़ गया। तो आप अगर ऐसे करते हो, मैंने जहाँ पे बैठाया है ऐसे करके बैठाते हो तो ये Power bank ख़राब हो जाएगा, लेकिन ये कनेक्टर कभी नहीं ख़राब होगा अगर पानी वानी ना जाए तो। क्योंकि पानी से क्या होता है, कनेक्टर में जंग आता जाता है दोस्तों, आ, फिर प्रॉब्लम हो सकता है। नहीं तो ये कनेक्टर इतना दिन तक चलेगा कि Power bank भी उतना दिन तक नहीं चलेगा दोस्तों। तो मैंने जहाँ पे लगा दिया है, तो अगर कनेक्टर ख़राब हो जाता है तो उसको निकल के फिर से आप उसमें दूसरा बैठा सकते हो। तो दोस्तों देखिए जो वायर है उसको काट के हम थोड़ा पहले घिस के शोल्डर लगा लेंगे दोनों तरफ। दो टुकड़ा ले लिया हमने। तो इसको भी हम दिखा रहे हैं कैसे आप इसको सोल्डर करें। ये ट्रांसफार्मर का जो वायर होता है दोस्तों, ये आसानी से सोल्डर नहीं होता है। तो इसको नाइफ से थोड़ा इसको घिस लीजिए, उसके बाद पेस्ट लगा के इसको सोल्डर कीजिए, तब जाके सोल्डर होगा। और दोस्तों और एक बात देखिए, हम कनेक्टर के पिछले हिस्से में हम नाइफ से घिस रहा हूँ, आप लोग भी इसको घिस के ही सोल्डर करें, नहीं तो कनेक्टर ख़राब हो जाएगा, सोल्डर नहीं होगा, क्योंकि ये प्लास्टिक के अंदर बना हुआ है। तो इसको कम से कम टाइम तक इसको सोल्डर करना है दोस्तों, ये समझ लो। एक जितना भी कम से कम टाइम में इसको आप वायर को सोल्ड कर सको इस कनेक्टर में, वैसा ही करना है, ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, नहीं तो कनेक्टर ख़राब हो जाएगा। तो ये भी एक बात है दोस्तों, हम पेस्ट लगा के इसको थोड़ा सा हम सोल्ड करेंगे, मतलब थोड़ा सा आयरन को लगाएंगे उसमें, बार बार करके सोल्डर लगा के कम से कम टाइम में कम से कम हीट हो, इतना ही हमको उसको सोल्ड करना है। अगर आप आयरन को लगा के रखते हो तो वो प्लास्टिक पिघल जाएगा हीट के कारण, कनेक्टर ख़राब हो जाएगा, फिर दूसरा बैठाना पड़ेगा, फिर सेम वैसा ही होगा। तो इसको कम से कम टाइम में आप सोल्ड कर सको। तो ये बात कोई नहीं बताएगा दोस्तों, हम बताते हैं क्योंकि हम आप लोगों को सिखाना चाहते हैं कि आप लोग देखो, सीखो, काम करो।
तो देखिए दोस्तों, यहीं पे दो पॉइंट बना हुआ है, तो हम कनेक्टर को बैठा के दिखाते, आप लोगों को अगर पता नहीं रहता है, आप घर में ऐसा करना चाहते हैं तो उन लोग के लिए देखिए इस साइड में पॉजिटिव होता है हर हर टाइम। जो Charging Connector है उसका दो भाग है, एक बड़ा वाला भाग है, एक छोटा वाला भाग है। तो दोस्तों Charging Connector का छोटा वाला हिस्सा जहाँ पे है उसका लेफ्ट साइड में रहता है पॉजिटिव और राइट साइड में होता है नेगेटिव। तो उस कनेक्टर को देख के देखिए ऐसा बैठेगा, तो लेफ्ट साइड में जो है पॉजिटिव, तो लेफ्ट साइड में क्या करेंगे हम पॉजिटिव वाला वायर को लगा देंगे और राइट साइड में होता है नेगेटिव, तो राइट साइड में हम नेगेटिव को बैठा देंगे। और भी अच्छे से हम बता देता हूँ, कनेक्टर को बोर्ड में जैसा बैठाता है सीधा, वैसा बैठाने से लेफ्ट साइड में पॉजिटिव आता है और राइट साइड में नेगेटिव आता है, अगर कनेक्टर उल्टा बना हुआ नहीं हो। हाँ, क्योंकि कुछ कुछ आ, फ़ोन में उल्टा रहता है कनेक्टर, आ, जो कि बड़ा वाला हिस्सा कनेक्टर का निचले हिस्से में रहता है, तो उसमें वो चेंज हो जाएगा। लेकिन इसमें दोस्तों लेफ्ट साइड में पॉजिटिव होता है हर टाइम और नेगेटिव जो है वो राइट साइड में होता है। तो इसको आप ध्यान रख के आप लगा सकते हो, कोई भी बात नहीं। कनेक्टर को सीधा कर लो और उससे लेफ्ट साइड से कनेक्शन लेके वो लेफ्ट साइड में ही लगा दो और राइट साइड से कनेक्शन लेके राइट साइड में लगा दो, और कुछ सोचने का बात नहीं है, वो नेगेटिव पॉजिटिव और सही हो जाएगा। तो देखिए अभी इसका जो Power bank का बोर्ड है दोस्तों, इसमें हम बैटरी का पॉजिटिव वाला कनेक्शन लगा दिया हुआ अभी, उसके बाद हम नेगेटिव लगाएंगे। तो देखिए इसको भी हम सोल्ड कर देते हैं। तो देखिए लगभग हमारा काम जो है वो हो गया दोस्तों, वायर जो है टूट गया था। तो देखिए नेगेटिव वाला जो है हमने लगा दिया है। अब इस पिन को थोड़ा सा हम दबा देंगे। तो इसको दोस्तों ढक्कन लगाने के बाद देखना कितना अच्छा लगता है। देखिए मेरा Power bank ऑन हो गया। अब हम इसको चार्ज करके देखेंगे। तो दोस्तों जंपर थोड़ा मोटा वायर से करना, क्योंकि इसको हाई एम्पियर में चार्जिंग होता है दोस्तों। अगर पतला वायर से करते हो तो वायर जल जाने की चांसेस रहता है। तो ये देखिए इसका जो है मेरा चार्जिंग भी हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका जो ढक्कन है ढक्कन को लगा देंगे। लगा देने के बाद दोस्तों हम इसमें दिखाएंगे कि Connector लगाने के बाद इसको देखिए कितना अच्छा लगता है। और कनेक्टर आप जितना बार भी लगाओ खोलो तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो मेरा एमरॉन का पावर बैंक जो है चार्जिंग प्रॉब्लम ठीक हो गया। तो okay, thank you watching my video.